हेलो फ्रेंड्स मैं सुस्मा कुहाड वेलकम टू माई चैनल फ्रेंड्स आज से मैं आपको इस चैनल पर डबल एक्सल साइज के हाप अजू जैन स्वेटर को बिल्कुल स्टेप बाई स्टेप सिखाना शुरू करूंगी आज इसका ये पार्ट नमबर एक है आज की इस वीडियो में मैं आपको उन और हेल्थ के अनुसार फंदे लेना डिजैनर फंदे डालना बोर्डर बुनना और बोर्डर के बाद ये जो डिजैन बनाया गया है इस डिजैन को बनाना सिखाऊंगे तो चलिए फ्रेंड्स आज क नमबर 17 है अब इस उन से इस जेंट स्वेटर को बुनने के लिए ये देखिए बोर्डर में मैंने 10 नमबर की स्लाई ली है और बोर्डर के बाद इसमें मैंने 9 नमबर की स्लाई यूज की है अगर आप भी 3 प्लाई वाली उन से जेंट स्वेटर बनाना चाहती है तो बोर् मलवाली है जिसमें तीन तार अलग अलग नहीं होते हैं इस उन से जेंट स्वेटर बनाना चाहती हैं तो बोर्डर के लिए आप 11 नंबर की स्वेटर लीजिए और बोर्डर के बाद आप इसमें 10 नंबर की स्वेटर यूज कीजिएगा अब हमें इसमें फंदे डालने हैं अगर आप इस तीन प्लाई वाली उन से डबल एक्सल साइज का जेंट स्वेटर बनाना चाहती हैं तो आप 10 नंबर की स्वेटर लीजिए और बोर्डर बनाने के लिए आप इसमें 107 फंदे डाल लीजिएगा और बोर्डर कम्पलीट करने के बाद इसमें मैंने 17 फंदे बढ़ाई हुए हैं क्योंकि ये जो हमने डिजैन बनाया है इस डिजैन को बनाने के लिए 10 के मल्टीपल प्लस 4 फंदे एक्स्ट्रा लेने होते हैं तो 124 फंदे हमारे हो जाएंगे क्योंकि 107 हमने बोर्डर के लिए 17 फंदे उपर बढ़ाए हैं तो 124 में ये डिजैन इस तरीके से एडजेस्ट हो जाएगा लेकिन अगर आप ऐसे वाली उन से डबल एक्सल साइज का ये जेंट स्वेटर बनाना चाहती हैं तो आप 11 नंबर की स्लाई लीजिए और उसमें 115 फंदे आप डाल लीजिएगा बोर्डर कम्प्लीट करने के बाद उपर आप इसमें 19 फंदे बढ़ा दीजिएगा जिससे आपके 134 फंदे बोर्डर के बाद हो जाएंगे 134 फंदे में भी आपका डिजैन इस तरीके से एडजेस्ट हो जाएगा तो चलिए अब मैं आपको इसमें ये जो डिजैनर फंदे डाले गई हैं ये फंदे डालना सिखाऊंगे और फिर मैं आपको ये बोर्डर बनाना बताऊंगे तो ये देखिएगा इस तरीके से आप अपनी सलाई ले लिजेगा और अपनी उन को इस तरह से डबल करके और य इतना लंबा फंदा आपको रखना हो डबल वाला उतना बना लीजिएगा. क्योंकि हमें जब ज़्यादा फंदे डालने होंगे तो ये डबल वाला धागा भी हमारा काफी लंबा होना चाहिए. मैं आपको थोड़े से फंदे में ये बोर्डर बनाना सिखाऊंगे और कम से कम फंदे में उपर वाला डिजैन बताऊंगे क्योंकि तरीका हमारा सेम ही होता है. तो ये देखे जो हमने डबल धागा कर लिया है इसको इस तरीके से आपको फोल्ड करना है और फोल्ड करने के बाद ये जो हमारा सिंगल वाला धागा है इसके बीच में से ऐसे निकाल के इसको हम सलाई पर ले लेंगे और ये देखिए ये जो हमारा डबल वाला है इसको हम ख खीच देंगे तो ये देखिए इस तरह से डबल वाले को खीचने के बाद हमारा ये एक फंदा बन गया है अब हम डिजाइनर फंदे डाल रहे हैं तो देखिए उसके लिए कैसे करेंगे ये जो डबल वाला धागा है इसको अपनी उंगलियों पर ऐसे रख लीजिए और ये तो सिंगल वाला है इसे हम पैर के अंगुठे में इस तरह से लपेट देंगे इस डबल वाले को इस तरीके से हम फोल्ड करेंगे और देखिए इसको ऐसे उपर की तरफ रख देंगे और सिंगल वाले धागे को देखे बीच में लेकर आएंगे और इसे सलाई के उपर ले अब डबल वाले को हम ऐसे खीच देंगे अब इसको हमने दूसरा फंदा बनाने के लिए नीचे की तरफ फोल्ड करना है और सिंगल धागे को इसके बीच में से निकाल कर स्लाई पर लाना है और डबल वाले को खीच देना है फिर से देख लीजिये इसको आप ऐसे इस तरीके से फोल्ड कीजिएगा कि ये इसके उपर आए और सिंगल धागा देखिए ऐसे रखना है इसे हम सलाई पर लाएंगे और डबल वाले को खीच देंगे अब जब इसको फोल्ड करेंगे तो नीचे की तरफ कर देंगे और इसके बीच में से ये जो सिंगल धागा है इसे सलाई के उपर ले लेंगे और डबल वाले को खीच देंगे एक बार फिर से आपको फंदा बना कर दिखाती हूँ देखिए इसको ऐसे पकड़ लीजिए और फोल्ड करके इसके उपर रखिएगा ये जो सिंगल धागा है इसे सलाई पर लाईए और डबल वाले को खीच दीजिए फिर नीचे की तरफ फोल्ड करना है और इसको ऐसे बना देना है आपको इसमें जितने भी फंदे बनाने हैं उसी हिसाब से इनको बना लीजिए तो ये देखे फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने ये 21 फंदे डाले हैं तो आप अपने हिसाब से ये वाली उन हो तो 115 फंदे डाल लीजिए और इस तरह की पलाई वाली उन हो तो 107 फंदे डाल लीजिए क्योंकि मैं आपको यहाँ पर कम फंदे में बना कर दिखाऊंगी आगे आपको सेम रिपीट करती जाना है सिर्फ फंदे का अंतर आएगा कि मैं यहाँ पर कम फंदे में बता रही हूँ आपके यहाँ इस तरह से जादा होंगे तो फंदे डालने के बाद सबसे पहले तो आपको यहाँ पर एक नोट लगा देनी है जिससे यहाँ से यह फंदे खुलते नहीं है उसके बाद आप इसमें एक सलाई सीधी साइड से और एक सलाई उल्टी साइड से बिल्कुल उल्टी उल्टी बना कर कम्प्लीट कर दीजिए जिससे यह जो किनारी होती है अब हम यह बोडर बनाएंगे तो यह देखिए पहला फंदा इसका एस्टीच है इसे आप उतारिए या इस तरह से उल्टा बनाईए अब हम धागे को पीछे करेंगे इस फंदे को हम सीधा बनाएंगे लेकिन यह देखिए बैक साइड से इस तरह से स्लाई डालेंगे स्लाई के उपर से ऐसे धागा लेंगे और इसको सीधा बनेंगे अब हम धागे को अपनी तरफ करेंगे और एक फंदा यह उल्टा बनाएंगे फिर धागे को पीछे करेंगे इस फंदे को हमें सीधा बनाना है लेकिन बैक साइड से देखे इस तरीके से सलाई लेंगे ऐसे सलाई के उपर धागा करेंगे और इसको सीधा बुनेंगे फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे एक फंदा उल्टा फिर से धागा पीछे करेंगे और ये देखिए इस फंदे में बैक साइड से सलाई डालेंगे और इसको हम ऐसे सीधा बुनेंगे पूरी सलाई को आपने ऐसे ही बनाना है एक फंदा उल्टा धागा पीछे सीधे वाले फंदे में बैक साइड से स्लाई डालेंगे और इसको बुन देंगे सरफ अंतर इतना ही हमने किया है कि हमने जो सीधा फंदा बनाना है उसमें हम बैक साइड से स्लाई लेंगे स्लाई के ऊपर से ऐसे धागा घुमाएंगे और इसको सीधा बुन देंगे फिर धागा अपनी त एक फंदा उल्टा फिर धागा पीछे इस फंदे को हमें सीधा बनाना है लेकिन बैक साइड से ऐसी स्लाई डालेंगे और इसको सीधा बुनेंगे फिर एक फंदा उल्टा धागा पीछे इस फंदे को हमें सीधा बनाना है तो बैक साइड से फंदे में स्लाई डालेंगे उप उपर से धागा लेंगे और इसको सीधा बुनेंगे फिर धागा अपनी तरफ एक उल्टा धागा पीछे बैक साइड से फंदे में स्लाई डालेंगे उपर से धागा लेंगे और इसे सीधा बुन देंगे फिर एक उल्टा धागा पीछे इस फंदे को हम सीधा बनाएंगे तो बैक साइड से स्लाई लेंगे वोपर से धागा घुमाएंगे और सीधा बना देंगे धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा अब देखिए जो फंदा हमने इस साइड से उल्टा बनाया वो इस साइड पर सीधा बनेगा और जो इस साइड से सीधा बनाया वो यहाँ पर हमार उल्टा बनेगा जिससे ये बोर्डर दोनों साइड से एक जैसा बन जाएगा तो देखे ये पहला फंदाई से आप उतार भी सकती हैं और अगर बनाना चाहें तो बैक साइड से स्लाई डालिए और फंदे को सीधा बनाईए फिर धागा अपनी तरफ करेंगे ये देखे इस इस फंदे को हम उल्टा बनाएंगे फिर धागा पीछे इस एक फंदे को हम सीधा बनाएंगे तो बैक साइड से हम इस फंदे में स्लाई डालेंगे स्लाई के उपर से धागा लेंगे और इसे सीधा बनेंगे फिर धागा अपनी तरफ एक उल्टा धागा पीछे बैक से स्लाई डाल कर फंदे को सीधा बुनेंगे फिर धागा अपनी तरफ एक उल्टा ऐसे करते हुए आपको ये पूरी स्लाई कम्प्लीट कर देनी है एक फंदा उल्टा धागा पीछे सीधे वाले फंदे को बुनने के लिए बैक साइड से स्लाई डाल कर और उपर से हम धागा लेंगे और फंदे को सीधा बुन देंगे तो ये देखिए ऐसे करते हुए मैंने पूरी सलाई को बना लिया है इन्ही दो सलाईों को बार बार repeat करना है और ये जो border की length है ये आपने पूरी करनी है मैंने ये जो border बनाया है ये पूरा 3 इंच बनाया है ये देखिए मैं आपको नापकर भी दिखा देती हूं यह पूरा थीन इंच है तो आप कम से कम डबल एक्सल साइज के लिए या एक्सल साइज के लिए तीन इंच का बोर्डर आप जरूर बना लीजिएगा तो चलिए एक बार मैं आपको फिर से ये बोर्डर बनाना बता देती हूं ताकि रिपिट करने में आपको कोई दिक्कत ना आए तो पहला फंदा है अप उतार ये या उल्टा बनाईए फिर धागा पीछे करेंगे इस फंदे को हमें सीधा बनाना है तो बैक साइड से स्लाई डालेंगे और इसको सीधा बनेंगे फिर धागा अपनी तरफ एक उल्टा धागा पीछे बैक साइड से स्लाई डालेंगे और फ जरू होता है, 10 सलायों का डिजैन है और 20 सलायों में कम्प्लीट होता है, तो आपको इसमें जो भी फंदे बढ़ाने हैं वो बोर्डर कम्प्लीट करने के बाद आप इसमें उल्टी साइड से फंदे बढ़ा लीजिए, तो चलिए अब मैं आपको इसमें फंदे बढ़ाना ब उपर आपको 19 फंदे बढ़ाने हैं मैंने यहाँ पर सिरफ 21 फंदे लिए हैं तो इस डिजैन को बनाने के लिए 10 के multiple प्लस 4 फंदे होने चाहिए तो यहाँ पर मैं 24 फंदे करूंगे तो 3 ही फंदे बढ़ाऊंगी तो जैसे मैं यहाँ पर आपको फंदा बढ़ा कर बता रही तो यह देखिए आप इस तरह से स्टार्टिंग के दो फंदे बनाईएगा जब इसमें फंदे बढ़ाने शुरू करो और फिर यहाँ नीचे से एक लूप उठानी है और एक फंदा ऐसे करके बढ़ा देना है तो फिर आप बीच बीच में थोड़े थोड़े से 4-4-5-5-6 फंदे बनाईए और एक फंदा बढ़ा दीजिए तो मुझे इसमें सिर्फ तीन ही फंदे बढ़ाने हैं क्योंकि 10 के मल्टिपल प्लस 4 करने के लिए मुझे 24 फंदे चाहिए तो फिर आप जहाँ पर भी फंदा बढ़ाएं नीचे से एक लूप उठा लेना और इसको इस त फंदे बचेंगे तो इधर वाले फंदे के नीचे से ऐसे लूप उठानी है और एक फंदा यहां बना देना है तो मेरे यहां पर 24 फंदे हो गए हैं अब इस 24 फंदे में देखे सीधी साइड है और यहां डिजैन की पहली सलाई है जैसे मैं आपको यहां से बनाना सिखा र तो पहला फंदा ST से उतार ये या उल्टा बनाईए उसके बाद हम फिर से एक फंदा और उल्टा बनाएंगे तो ये दो फंदे इस तरह से उल्टे बुनने के बाद यहां से हमारा ये डिजैन शुरू हो जाएगा तो देखे धागे को पीछे करेंगे एक फंदा हम ये सीधा बनाएंगे धागे को अपनी तरफ करेंगे और आठ फंदे उल्टे एक दो तीन चार पांच छे साथ और ये आठ धागे को हम पीछे करेंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे तो ये देखिएगा ये starting के दो फंदे छोड़ कर एक सीधा, आठ हुल्टे और एक सीधा, यहीं दस-दस फंदे का design बार-बार repeat करते जाना है, तो next बार की starting है देखिए, एक फंदा ये सीधा, जब हम इस तरह से बुनेंगे तो यहाँ पर आपके इकठे दो फंदे सीधे आठ फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और ये आठ, फिर धागा पिछे करेंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे, आपके जितने भी फंदे हों बार-बार यहीं दस-दस फंदे का design बनाते जाएए, तो last में आपके फिर दो फंदे बचेंगे, इन को आप धागा अपनी तरफ करके उल्टा बना दीजिए, तो यहाँ पर design की पहली सलाई complete हो गई, दूसरी सलाई उल्टी साइड से धागा अपनी तरफ कीजिए और उल्टा बुनते हुए complete कीजिए, क्योंकि इस design में उल्टी साइड की सभी सलाईयां बिल्कुल उल्टी उ कि ये तीसरी सलाई है और सीधी साइड है तो तीसरी सलाई को अब आप ध्यान से देखेगा कि कैसे बनेगी ये जो दो फंदे हैं ये हमारे हर बार सीधी और उल्टी दोनों साइड से उल्टे ही बनेगे तो ये दो फंदे बनाने के बाद अब यहां से हमारा डिजैन शुरू हो जाएगा तो धागे को पीछे करेंगे ये जो सीधा फंदा है इसको हमें यहाँ पर बुनना है और इस उल्टे वाले को यहाँ पर लाकर बनाना है यानि हमें फंदे ट्विश्ट करने हैं तो सीधे वाले को छोड़ देंगे और बैक साइड से इस उल्टे वाले फंदे में स्लाई डालेंगे इस सीधे को उतार कर इस हाथ की स्लाई पर ले लेंगे और इसको पीछे से लाकर हम आगे कर देंगे और इन दोनों फंदों को अब हम सीधा बना देंगे अब धागे को अपनी तरफ करेंगे और यहां 6 फंदे उल्टे बनाने हैं एक, दो, तीन, च्यार, पांच, और ये छए, धागे को पीछे करेंगे, ये उल्टा फंदा और ये सीधा, इसको हमें यहाँ पर बुनना है और इस वाले को यहाँ लेकर जाना है, तो इस उल्टे वाले को छोड़ देंगे, सीधे वाले में फ्रन्ट साइड से स्लाइ डालें इसको उतारेंगे और back side की स्लाई पर डाल देंगे। इसे हम पलट के आगे कर देंगे। अब देखिए back side से इस स्लाई डालेंगे और इसको हम सीधा बुनेंगे। इस वाले फंदे को भी हम सीधा ही बुन देंगे। यह दो फंदे छोड़ कर यहां से यहां तक हमने जो सीधे वाले को उतारेंगे और फ्रंट वाली स्लाई पर डाल देंगे इसे पीछे से लाकर आगे कर देंगे और एक अब आगे से स्लाई डालेंगे और ये दो फंदे हमने सीधे बनाए धागा अपनी तरफ करेंगे और छे फंदे उल्टे एक दो तीन चार पांच और ये छे फिर धागा पीछे इस उल्टे वाले फंदे को छोड़ देंगे, इस सीधे वाले को हम ऐसे लेंगे, इसे उतारेंगे और बैक साइड की स्लाइपर डाल देंगे, इसे हम पलट के आगे करेंगे, अब इन दोनों फंदों को हम यहां सीधा बुन देंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, और लास्ट के हमारे जो दो फंदे हैं, इनको हम उल्टा ही बुन देंगे, आपके जितने भी फंदे हों, यही दस-दस फंदे का डिजैन आपको बार-बार रिपेट करना होगा, चोथी सलाई उल्टी साइड से, आप पूरी उल्टी बुन कर कम्प्लीट तो यह देखिए फ्रेंट्स, चार सलाईयां डिजैन की कम्प्लीट हो गई, अब इसकी यह पांचमी सलाई है और सीधी साइड है, पांचमी सलाई को आप ध्यान से देखिएगा, पहले यह दो फंदे हैं, इनको हम इस तरह से उल्टा बनाएंगे, धागे को पीछे कर दें यह एक फंदा सीधा बनाएंगे, अब यह सीधा और यह उल्टा, इन दोनों को हम ट्विस्ट करेंगे, तो देखिए दो तरीके होते हैं फंदे ट्विस्ट करने के, एक तो मैंने आपको पहले बताया है और एक मैं आपको अब बता देती हूँ, देखिए इस सीधे वाले क चोड़ दीजिए, उल्टे वाले फंदे में बैक साइड से स्लाइड आलिए और इसको आप इस तरह से सीधा बुन लीजिए, अब यह जो सीधा बच गया, इसमें आगे से स्लाइड आलिए और इसको भी सीधा बनाएंगे, और दोनों को एक साथ उतार दीजिए, तो देख तीन और यह चार, अब हम धागा पीछे करेंगे, देखें इस उल्टे वाले फंदे को हमें बाद में बनाना है सीधे वाले को पहले, तो आगे से स्लाइड डालेंगे और इस सीधे वाले फंदे को हम पहले बुन लेंगे, अब यह जो उल्टा बच गया, इसमें भी हम इस इसको सीधा बनेंगे और दोनों को एक साथ उतार देंगे अब देखिए यहां पर बीच में दो फंदे आपको सीधे नजराएंगे इन दोनों को आप इस तरह से सीधा बनाईए एक बार आपका डिजाइन सेट हो जाएगा तो आगे आगे आपका आराम से बनता चला जाएग अब ये सीधा फंदा है और ये उल्टा है इसको हमें यहां पर बुनना है और सीधे वाले को यहां तो बैक साइड से स्लाई डालेंगे उल्टे वाले फंदे को हम पहले सीधा बनेंगे फिर ये जो सीधा बच गया इसमें आगे से स्लाई लेंगे इसे भी सीधा बनेंगे और दोनों को उतार देंगे, फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे हम उल्टे बना देंगे, अब फिर से हम धागे को पिछे करेंगे, ये उल्टा और ये सीधा, तो उल्टे वाले फंदे को छोड़ कर आगे से स्लाइड डाल कर सीधे वाले को पहले बुनेंगे फिर इस फंदे में स्लाइड डालेंगे और इसे भी सीधा बुन कर दोनों को एक साथ उतार देंगे फिर ये एक फंदा यहां सीधा और लास्ट के जो दो फंदे आएंगे इन को आप उल्टा बना दीजिए बले ही मैं आपको यहाँ पर सरफ 24 फंदे में बता रही हूँ आपके जब ज़्यादा फंदे होंगे तो आगे आगे आपका डिजैन एटोमेटिक बनता चला जाएगा 5 सलाईयां डिजैन की कम्प्लीट हो गई, 6 सलाई उल्टी साइड से, धागा अपनी तरफ कीजिए और उल्टा बुनते हुए कम्प्लीट कर दीजिए तो यह देखिए 6 सलाईयां डिजैन की कम्प्लीट हो गई है, अब आज यह इसकी सातमी सलाई और सीधी साइड पर 2 फंदे हम यह उल्टे बनाएंगे, अब धागे को पीछे करेंगे, और 2 फंदे यहां पहले सीधी बना देंगे, अब धागा पीछे ही रहे, इस फंदे को छोड़ देंगे, इस उल्टे वाले को हम बैक साइड से पहले सीधा बनाएंगे फिर यह जो सीधे वाला है इसमें आगे से स्लाई डालेंगे और इसको सीधा बन कर दोनों को एक साथ उतार देना है धागा अपनी तरफ करेंगे 2 फंदे उल्टे यहां से उल्टे फंदे आपके घटते जा रहे हैं, ट्विष्ट करने पर सीधी वाले बढ़ते जा रहे हैं धागा पीछे करेंगे इस फंदे को छोड़ कर नेक्ट वाले सीधे फंदे में आगे से स्लाई डालेंगे इसको ऐसे बुन देंगे फिर इस फंदे में ऐसे स्लाई लेंगे इसे सीधा बुनेंगे और दोनों को एक साथ उतार देंगे अब यहां बीच में जो फंदे आपके आते जाएंगे एक, दो, तीन और ये चाह अब इस सीधे को और इस उल्टे को ट्विश्ट करना है तो बैक साइड से उल्टे फंदे को हम पहले सीधा बनाएंगे और फिर ये जो सीधे वाला है इसमें हम आगे से स्लाई लेंगे और इ फिर धागा पीछे ये उल्टा ये सीधा इनको ट्विश्ट करना है तो सीधे वाले फंदे में आगे से स्लाई डालेंगे इसको हम सीधा बनेंगे अब इस उल्टे वाले को भी सीधा बनेंगे और दोनों को एक साथ उतार देंगे ये दो फंदे अब सीधे और लास्ट के दो फंदे आपके उल्टे आएंगे अब आज ये इसकी उल्टे साइड पर और आठमी सलाई पर इसे उल्टा बुनकर complete कर दीजिये तो ये देखिए 8 सलाईया टिजैन की complete हो गई और अब इसकी ये 9 मी सलाई है और सीधी साइड है तो ये देखिए पहले वाले दो फंदे हम इस तरह से उल्टे बनाएंगे, फिर धागा पीछे, तीन फंदे ये सीधे, अब ये सीधा और ये उल्टा, तो इसको हम छोड़ देंगे, बैक साइड से उल्टे फंदे को पहले सीधा बुनेंगे, फिर ये जो सीधे वाला है, इसमें आगे से सलाइड डालेंगे, और इसे से सीधा बुन देंगे अब ये एक उल्टा और ये सीधा इनको ट्विष्ट करना है तो आगे से स्लाइड डालेंगे और सीधे वाले फंदे को हम पहले बुन देंगे फिर उल्टे वाले फंदे में स्लाइड लेंगे और इसे भी हम सीधा ही बना देंगे अब देखिए एक द तो तीन चार पांच और ये छे फंदे सीधे बुनने के बाद ये वाला सीधा और ये वाला उल्टा इन दोनों को हम ट्विश्ट करेंगे तो एक तरीका तो मैं ये आपको बता रहे हूं दूसरा फिर से बता देती हूं इस फंदे में उल्टी साइड से स्लाई डालेंगे इस इसे पीछे से लाएंगे और आगे कर देंगे और दोनों फंदों को सीधा बनाएंगे जो भी तरीका आपको आसान लगे वैसे आप फंदे ट्विश्ट कर सकती हैं अब ये उल्टा और ये सीधा तो आगे से इसमें स्लाई डालेंगे इसे उतारेंगे बैक साइड की पुनेंगे अब दो फंदे ये उल्टे आ जाएंगे तो नो सलाईयां डिजैन की कम्प्लीट हो गई दसमी सलाई है और उल्टी साइड है धागा अपनी तरफ कीजिए और उल्टा बुनते हुए आप इस सलाई को पूरा कीजिए तो ये देखिए दस सलाईयां ये डिजैन की complete हो गई है अब हमें इनी दस सलाईयों को दोबारा से repeat करना है सिरफ इस design की जगे change हो जाएगी ये जो उल्टे वाले फंदे हैं इन सीधे वाले पर आ जाएंगे और यहां पर ये जो दो फंदे इकठे आपके जुड़ गई हैं सीधे वाले ये आपके सीधे बनेंगे तो ग्यारमी सलाई को आप ध्यान से देखेगा पहले फंदे को उतारिये या उल्टा बनाईए देखे एक दो तीन च्यार पांच और ये छे फंदे आप इस तरह से starting में उल्टे बनाईए धागा पीछे और फिर दो फंदे आप ये इकठे वाले हैं जो इनको सीधा बनाईए धागा अपनी तरफ करेंगे और आठ फंदे उल्टे एक दो तीन च्यार पांच छे साथ और ये आठ ये starting के छे फंदे छोड़कर दो सीधे और आठ उल्टे यही दस दस फंदे का डिजायन आप आगे आगे बनाते जाए फिर धागा पीछे करेंगे और ये देखे ये दो फंदे यहां सीधे आएंगे दागा अपनी तरफ लाश्ट में आपके 6 फंदे उल्टे आएंगे तो इस तरह ऐसे 11 सलाईयां डिजायन की कम्प्लीट हो गई 12 सलाई उल्टी साइड से धागा अपनी तरफ कीजिए और उल्टा-उल्टा बुन कर कम्प्लीट कर दीजिए त तेरमी सलाई सीधी साइड पर, अब हम यहां यह पांच फंदे उल्टे बुनेंगे, देखिए, एक, दो, तीन, चार, और यह पांच, यह उल्टा और यह सीधा, इन दोनों को हम त्विश्ट करेंगे, तो धागे को पीछे करेंगे, सीधे वाले फंदे में आगे से स्लाई ड लेंगे, इसे भी सीधा बुनेंगे, और दोनों को एक साथ उतार देंगे, अब यह सीधा और यह उल्टा, इन दोनों को ट्विश्ट करना है, तो बैक साइड से उल्टे वाले फंदे को पहले सीधा बनाएंगे, जो यह सीधा है, इसमें आगे से स्लाई लेंगे, इसको सी पुनेंगे और दोनों को एक साथ उतार देंगे धागा अपनी तरफ करेंगे और 6 फंदे उल्टे, एक, डो, तीन, च्यार, पाँच, और ये च्छे, फिर से हम इसमें फंदे ट्विश्ट करेंगे, तो धागा पीछे, ये उल्टा और ये सीधा, उल्टे वाले को चोड़ कर सीधी वाले को ऐसे लेंगे इसे उतार कर बैक साइड की स्लाइपर करेंगे और इसे हम आगे कर देंगे दोनों में से आप तरीका कोई भी अपना लीजिए सिरफ हमें ये फंदे ही ट्विस्ट करने हैं ये सीधा ये उल्टा बैक साइड से इसे लेंगे इसको उता कर फ्रंट वाली स्लाई पर और बैक साइड से हम यहां बीच में करेंगे और दोनों फंदों को सीधा बुन देंगे आपके जितने भी फंदे हों ऐसे ही बनाते जाए लास्ट में आपके पांच फंदे होंगे इनको आप उल्टा बुन दीजिए तो इस तरह से तेरा सलाईया डिजैन की कम्प्लीट हुई चोदमी सलाई को आप उल्टी साइड से बिर्कुल उल्टा बुनते हुए कम्प्लीट कीजिए अब इसकी यह पंदरमी सलाई है और सीधी साइड है पंदरमी सलाई को देखिए एक दो तीन और यह चार फंदे इस तरह से उल्टे बनाईए धा सीधे वाले को छोड़ कर सीधे वाले को हम पहले बुनेंगे तो आप इस तरीके से भी बना सकती हैं सीधे वाले में आगे से सलाई डाल कर इसको पहले बुन लीजिए अब यह जो उल्टा है इसमें ऐसे सलाई डालेंगे और इसको बुनेंगे दोनों को एक साथ उतार दें अब ये दो फंदे यहां सीधे अब ये सीधा और ये उल्टा तो बैक साइड से उल्टे फंदे को हम पहले बुनेंगे फिर फ्रंट साइड से स्लाइड डालेंगे और सीधे वाले को बुनेंगे और इन दोनों को फिर एक साथ उतार देंगे धागा अपनी तरफ करेंगे चा और फिर हम इसके दूसरा जो हमारा उल्टा फंदा है इसमें आगे से स्लाइड डालेंगे और इसे भी बुन के उतार देंगे फिर ये दो फंदे यहां सीधें अब इस फंदे को हमने बाद में बनाना है इसको पहले तो बैक साइड से स्लाइड डालेंगे इसको पहले बुन फिर इसमें आगे से सलाई डाल कर इसे भी बुनेंगे और दोनों को एक साथ उतार देंगे लास्ट में आपके चार फंदे होंगे इनको आप उल्टा बनाईए 15 सलाईयां डिजैन की कम्प्लीट हो गई 16 सलाईय को उल्टा बुनते हुए कम्प्लीट कर लीजिए तो ये देखे फ्रंट 16 सलाईयां डिजैन की कम्प्लीट हो गई 17 सलाईय है और इसकी ये सीधी साइड है ये तीन फंदे हम स्टार्टिंग के उल्टे बुनेंगे एक दो और ये तीन धागा पीछे करेंगे और इन दोनों फंदों को हम ट्विश्ट करेंगे तो पहले को छोड़ कर देखे दूसरे वाले में सलाई डाली इसको बैक साइड की सलाई पर किया और इसे पलट के सबसे आगे अब एक दो तीन चार पांच और ये छे अब इन दोनों को ट्विश्ट करना है तो इसे छोड़ देंगे बैक साइड से इसको हमें पहले बुनना है तो आप ऐसे भी कर सकती हैं इसे उतारिए आगे कर दीजिए और इसे पीछे से हम यहां लाकर सीधा बुन देंगे अब देखिए यहां पर धागा अपनी तरफ करेंगे और सिर्फ दो फंदे ये उल्टे आएंगे फिर धागा पीछे करेंगे और फंदे ट्विश्ट करेंगे ऐसे ही डिजैन को बार बार आपने रिपीट करते जाना है सीधे वाले फंदे को हमने पहले बना लिया उल्टे वाले को आगे किया तो उसको भी सीधा बुन दिया तो दो ये हो गई हैं तीन, चार, पांच, और ये छे अब इस सीधे वाले को छोड़ कर उल्टे वाले को हम पहले बुनेंगे तो back side से slide डाल कर उल्टे वाले को पहले बुन लिया फिर front side से slide डाल कर सीधे वाले को बाद में बुना और दोनों को एक साथ उतार देंगे लास्ट में आपके तीन फंदे होंगे इनको आप उल्टा बनाईए 17 सलाईयां डिजैन की कम्प्लीट हुई 28 सलाई उल्टी साइड से उल्टा बुनते हुए कम्प्लीट कीजिए तो ये देखे फ्रेंट्स 18 सलाईयां डिजैन की कम्प्लीट हुई 19 सलाईयां और सीधी साइड है तो ये दो फंदे उल्टे फिर धागे को पीछे करेंगे इन दोनों फंदों को ट्विस्ट करना है तो इसे छोड़ देंगे और इस सीधे वाले फंदे में आगे से स्लाई डालेंगे इसको हम पहले बुनेंगे फिर इस उल्टे वाले को हम सीधा बुन देंगे और दोनों को एक साथ उतार देंगे और ये बीच वाले फंदे अब हम सीधे बना देंगे क्योंकि यहां सीधे उ प्रंट साइड से स्लाइड डालेंगे और इसको बाद में बुनेंगे और दोनों को एक साथ उतार देंगे अब इन दोनों फंदों को ट्विष्ट करेंगे तो उल्टे को छोड़ कर आगे से स्लाइड डाल कर सीधे वाले को बुनेंगे फिर इस उल्टे वाले को भी सीधा ब पहले बनाया इस सीधे वाले को हम बाद में बुनेंगे और उतार देंगे लास्ट में आपके सिरफ दो ही फंदे बचेंगे इनको उल्टा बनाईए 19 सलाईयां डिजैन की कम्प्लीट हो गई 20 सलाई है और उल्टी साइड है इसे आप उल्टा बुनते हुए कम्प्लीट कीज तो ये देखिए 20 सलाईयों में इस तरह से ये डिजैन ओवर हो जाता है इन ही 20-20 सलाईयों को जब आप बार बार रिपिट करेंगे तो इस तरह से बहुत ही शांदार आपका ये डिजैन बनता चला जाएगा नेक्स्ट बार के स्टार्टिंग के लिए देखिए जैसे बोर्डर के बाद हमने ये पहली सलाई बुनी थी सेम टू सेम हमारी यहां से बुनी जाएगे तो मैं आपको एक सलाई इसकी बुन कर दिखा देती हूँ ताकि डिजैन को रिपिट करने में आपको कोई दिक्कत न तीन, चार, पांच, छे, साथ और ये आठ फिर धागा पीछे और एक फंदा सीधा ये स्टार्टिंग के दो फंदे चोड़ कर यहां से यहां तक हमने जो डिजैन बनाया इसी को बार बार रिपिट करना है तो फिर से देखिए एक सीधा धागा अपनी तरफ और आठ फंद हों बार बार इसी डिजैन को रिपिट करना है आठ उल्टे बनाने के बाद एक फंदा सीधा और फिर लास्ट में आपके दो फंदे बचेंगे इनको आप उल्टा ही बना दीजिए तो ये इसकी नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग हो गई है इन ही बीस बीस लाईयों को जब आप बार बार रिपिट करती जाएंगी तो बहुत ही प्यारा सा आपका डिजैन बनता चला जाएगा तो फ्रेंट्स अगर आपको ये डिजैन पसंद आया हो ये स्वेटर बनाने का तरीका पसंद आया हो तो प्लेज आप मेरी इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने इसका जो मैं बैक पार्ट बनाती हूँ वो देखिए इस तरह से बिलकुल सीधी उल्टी सलाईयों से बुनती हूँ बैक साइड पे भी अगर आप कोई डिजैन बनाना चाहें तो बना सकती हैं नहीं तो जेंट स्वेटर में पीछे का पार्ट अगर हम प्लेन बुनते हैं तो उसकी लुक बहुत अच्छी आती है तो बैक पार्ट में सिरफ बैक साइड के गले की घटाई बाकी है बाकी ये हमारा बन चुका है तो फ्रंट पार्ट में हमने इसमें डिजैन डालना होता है तो इसकी नेक्स्ट वीडियो में हम इसके आरम होल की घटाई करेंगे डि झाल झाल